हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का dish news चैनल पर। आज फिर एक लंबे समय के बाद एक नया सेटअप बॉक्स UNBOXING करने वाले हैं, जिसके फीचर्स के बारे में जानेंगे। कंप्लीट वीडियो देखिए ताकि आपको इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। हाँ, अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं, अभी ऑफर चला हुआ है, ऑफर के अंतर्गत आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, सस्ता मिलेगा। और अगर आप हमारी कंप्लीट वीडियो देखते हैं तो बीच में आपको एक स्पेशल कूपन भी मिलेगा, जिसको अप्लाई करके आप और भी फ़ायदा उठा सकते हैं। तो वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है जीटी मीडिया का V8X model. यहाँ पर आप लुक देख सकते हैं, इस प्रकार का बॉक्स मिलेगा। अगर बात करें V8 nova की, तो ये अपग्रेडेड है, उससे V8 nova का अपग्रेडेड मॉडल आपको V8X मिलेगा। इस प्रकार का बॉक्स है। बैक साइड में आपको फीचर्स मिल जाएंगे। एक हज़ार अस्सी pixel H E V C, full H E V C आपको सपोर्टेड मिलता है। यूट्यूब है, वाईफाई, एथरनेट, यू एस बी, छः हज़ार चैनल्स आप स्टोर कर सकते हैं यहाँ पर। और सी ए कार्ड का ऑप्शन मिलता है। इंडिया के लिए ये वैलिड नहीं है। अब बात करते हैं इसके ओपन करने की, तो यहाँ पर इस प्रकार कुछ लुक देखने को मिलेगा। सबसे पहले यूज़र गाइड है, वारंटी कार्ड है, उसके बाद ये बॉक्स है और साइड में हमें कुछ रिमोट, रिमोट की बात करें तो इस प्रकार का लुक मिलेगा। पहले जो आपको V8X मिल रहा था उसमें remote V7 Pro, V7 इस प्रकार के मॉडल का रिमोट मिल रहा था, लेकिन इस बार आप देख सकते हैं इसका लुक इस प्रकार रहेगा। काफ़ी अच्छा लुक बनाया हुआ है। और इस साइड है HDMI cable, साथ में आपका 12 वोल्टेज का अडेप्टर 1.5 एम्पियर का है। तो ये सामान हमें मिलता है इस सेटअप बॉक्स में। तो बॉक्स इस प्रकार रहेगा हमारा, और ये सामान है जो आपको देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर। तो आप अगर इसे परचेज़ करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, कंप्लीट डिटेल देखिए आपको इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं। वीडियो में ही आपको एक कूपन भी दिया जाएगा जिसको अप्लाई करके आप इसकी परचेजिंग में बेनिफिट उठा सकते हैं। अगर सेटअप बॉक्स देखें तो इस प्रकार का लुक है। साइड में V8X का मॉडल लिखा हुआ है, जीटी मीडिया, यहाँ पर D V B H दो सौ पैंसठ जी टी मीडिया। आप इसे हैंगिंग कर सकते हैं, यहाँ दो वॉल माउंट के लिए दिए हैं, तो आप इसे इस प्रकार टांग भी सकते हैं दीवार पर।
बैक की बात करें तो यहाँ पर एल एन बी इनका है, एच डी एम आई। यहाँ आपको एस सी आर टी का ऑप्शन मिलता है, साथ ही साथ ए वी आउट यानी आप three point पाँच एम एम जैक का इस्तेमाल करके अपने ए वी केबल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आर एस दो सौ बत्तीस का भी थ्री पॉइंट पाँच एम एम का जैक है, साथ ही यू एस बी एक पोर्ट है। यहाँ एथरनेट, आर जे फोर्टी फाइव और डी सी बारह वोल्टेज का। साथ ही आपको एक बटन मिलेगा। साइड में देखें तो वेंटिलेशन के लिए काफ़ी अच्छा दिया हुआ है, देख सकते हैं। और ये कार्ड के लिए, सी ए कार्ड के लिए ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर आप सी ए कार्ड यूज़ कर सकते हैं। ये इनबिल्ट वाईफाई के साथ है, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ के साथ वाईफाई इनबिल्ट मिलता है हमें इसमें। चलिए अब इसे हम अपने टीवी स्क्रीन पर लगाकर देख लेते हैं। अगर यहाँ पर इसका सपोर्ट की बात करें तो ये D B S S two, S two X support करता है, साथ ही साथ A C three plus Dolby audio supported है। अगर इसके पैनल की बात करें तो वाइट एल ई डी के साथ आपको पैनल मिलता है। यहाँ पर इसके अंदर 770 मेगाहर्ट्ज़ ड्यूल कोर का प्रोसेसर है, चौंसठ एम बी की फ्लैश मेमोरी है और वन जी बी रैम मिलती है डी डी आर टू में। चलिए अब टीवी स्क्रीन पर देख लेते हैं इसका लुक, इसके फीचर्स कैसे हैं। हम इसे यहाँ पर पावर दे देते हैं तो देख सकते हैं इस प्रकार वाइट स्क्रीन यानी वाइट एल ई डी नज़र आएगी और आपको बैक में भी एक दो लाइट नज़र आएंगी एथरनेट के लिए। तो ये हमारा लोड हो चुका है। वाइट पैनल काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर देखने को, देख सकते हैं आप। साथ ही साथ यहाँ वाईफाई का भी ऑप्शन जुड़ चुका है। यहाँ पर पैनल देख सकते हैं आप, वाइट पैनल काफ़ी अच्छा लुक में दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ वाईफाई यहाँ कनेक्ट हो चुका है ऑटोमेटिक। मैंने इसका यूज़ करके देखा है कि इसके फीचर्स कैसे हैं, तो यहाँ ऑटोमेटिक कनेक्टिविटी हो चुकी है। और यहाँ हमारा जो लुक है टीवी में तो इस प्रकार आएगा, देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार का लुक आपको मिलने वाला है। चलिए अब इसके फीचर्स भी देख लेते हैं कि हमें यहाँ पर कितने क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले अगर बात करें तो इस प्रकार आपको लुक देखने को मिलेगा चैनल लिस्ट का, और नीचे आपके कुछ red button, yellow, blue button दिए हैं जिनमें आप अपने टाइप के अनुसार चैनल लिस्ट को रख सकते हैं। यहाँ अगर सैटेलाइट की बात करें, कुछ सैटेलाइट मैंने सेट किए हुए हैं और यहाँ इस प्रकार आपको सैटेलाइट का बटन प्रेस करने पर सैटेलाइट नज़र आ जाएंगे। रिमोट की बात करें तो यहाँ आप टीवी भी जोड़ सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो ऊपर के आपके तीन बटन और ये पावर ऑन ऑफ का बटन यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ इस प्रकार का लुक मिलेगा चैनल अप डाउन का, स्मूथ है काफ़ी, लेकिन जो की हैं अप डाउन की, वॉल्यूम की, वो आपको थोड़ी नीचे की तरफ दिखाई देंगी। बाकी जो रिमोट देखने को मिलते हैं उनमें यहाँ बीच में आपको इस टाइप की की देखने को मिल जाती हैं, लेफ़्ट राइट अप डाउन की यहाँ, लेकिन इस मॉडल में आपको यहाँ नीचे की तरफ दिखाई देंगी। तो यहाँ लुक इस प्रकार रहेगा और इंटरफेस आपने यहाँ देख ही लिया है। चलिए बात करते हैं मेनू वगैरह की। यहाँ अगर हम मेनू का बटन प्रेस करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सबसे पहले हमारे पास यहाँ इंस्टॉलेशन आ चुका है और सैटेलाइट लिस्ट है, जिसमें आप ओके करेंगे तो आपके सभी के सभी सैटेलाइट नज़र आ जाएंगे, जैसा कि यहाँ पर मैंने ऐड किए हुए हैं। फिर है antenna setup, TP list, single satellite search, multi satellite, Italy LCN scan, ये हमारे इंडिया में वैलिड नहीं है। Search setting, online user guide, अगर आप इसके बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो ऑनलाइन यूज़र गाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकंड अगर हम बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन आता है चैनल लिस्ट का, जिसमें आपको सबसे पहले दिखाई देता है टीवी चैनल लिस्ट, फिर radio, delete all, favourite, IPTV. अगर आप आईपीटीवी चलाना चाहते हैं तो आपको परचेज करना पड़ेगा। फिर उसके बाद नेटवर्क सेटिंग में आ जाते हैं। नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन है, जिसमें आप यहाँ पर तीन चीज़ों को देख पाएंगे। सबसे पहला है लैन, दूसरा वाईफाई और तीसरा डोंगल। डोंगल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यहाँ वाईफाई मैनेजर में जाकर रिफ्रेश के लिए रेड बटन प्रेस करेंगे। यहाँ पर रेल वायर और दो रियलमी फाइव प्रो ये हमारा है, यहाँ ये कनेक्ट हो चुका है। अब दोबारा फिर यहाँ डी एल एन ए का सेट टू I P ये ओपन हो जाएंगे। जैसे ही आपका ये वाईफाई से कनेक्ट होगा तो ये ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। इनके लिए स्पेशल वीडियो बनाएंगे, काफ़ी अच्छे फीचर हैं, मैंने यूज़ किए हैं। इन दो फीचर्स को आप काफ़ी इंजॉय करेंगे। साथ ही साथ ऑनलाइन मूवी जो मिलती है यहाँ पर आपको यूट्यूब देखने को मिलेगी। यूट्यूब ओके है। यूट्यूब का इशू काफ़ी देखने को मिल जाता है सेटअप बॉक्स में। अगर आप कोई भी बॉक्स यूज़ कर रहे हैं उसमें अगर सॉफ्टवेयर अपडेटेड कर लिया तो आपको यूट्यूब देखने को मिल जाता है, लेकिन तीन चार महीने या छः महीने के बाद यूट्यूब बंद हो जाएगी। फिर से अगर आप इसे चलाना चाहते हैं तो आपके पास अपडेटेड सॉफ्टवेयर होना चाहिए। जीटी मीडिया आपको अपडेटेड सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करवाती रहती है। साथ ही बात करें यूट्यूब के बाद S T V name setting यहाँ चेंज कर सकते हैं। फिर है नेटवर्क प्रॉक्सी। इसके बाद अगली कैटेगरी है सिस्टम की। यहाँ पर आप लैंग्वेज देख सकते हैं, A V setting, local time, parental lock, O S D setting, other setting, इस प्रकार ऑप्शन मिलेंगे। अदर सेटिंग में यहाँ आप पैनल की लाइट कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर मैं फाइव करूँगा तो हाई होगी, अगर मैं कम करूँगा तो कम हो जाएगी। पैनल जो आपका सेट बॉक्स का पैनल है उसकी लाइट आपको कम देखने को मिलेगी। जैसा कि अभी यहाँ पर डिम है, मैं अभी तेज़ करता हूँ, मैं इंक्रीज़ करता जाऊँगा तो यहाँ पर भी इंक्रीज़ होती जाएगी। तो इस प्रकार आप पैनल की लाइट अपने अनुसार रख सकते हैं। उसके बाद पैनल के कुछ और भी हैं, पावर के हैं, यहाँ आप इनका इस्तेमाल करके देख सकते हैं। फिर है इसके बाद ओ एस डी सेटिंग में भी हम इस प्रकार चैनल लिस्ट का लुक भी चेंज कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ चैनल लिस्ट एक है, दो है, तीन है, तो तीन कर देंगे तो हमें चैनल लिस्ट कैसी नज़र आएगी देख लेते हैं। तो यहाँ हमें चैनल लिस्ट इस प्रकार देखने को मिलती है। यहाँ पर तीन लाइनों में डिवाइड कर दी गई है। अगर हम यहाँ ओ एस डी सेटिंग में जाकर चैनल लिस्ट दो करेंगे तो हमें लुक इस प्रकार का देखने को मिलेगा, देख सकते हैं यहाँ पर।
इसके बाद हमें फीचर्स मिलते हैं टूल्स में इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन देखेंगे तो आपको करंट का अपडेटेड सॉफ्टवेयर देखने को मिलेगा, चौबीस छः का है। फिर इसके बाद है factory setting, conditional access, version check. यहाँ पर कंडीशनल एक्सेस का आपका इस्तेमाल नहीं है। फिर यहाँ वर्जन चेक कर सकते हैं, यानी ऑनलाइन अपडेशन कर सकते हैं, यूएसबी से अपग्रेड वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये था हमारा मेन्यू। तो इस प्रकार का इंटरफेस आपको मिलेगा मेन्यू का। जो पिक्चर क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। रिमोट में ही आपको यूट्यूब का शॉर्ट बटन भी मिल जाएगा, आप यूट्यूब चला सकते हैं। डायरेक्ट यूट्यूब का बटन प्रेस करिए और आपकी ये यूट्यूब ओपन हो जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं यूट्यूब ओपन हो चुकी है। पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर आप एच डी चैनल देखेंगे तो जो कलर हैं उनका कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा दिया हुआ है, आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसका एंजॉय कर सकते हैं। मैंने इसको पर्सनली एक दिन तक यूज़ किया है। और अगर आप इसके रिमोट की बात करेंगे तो आपको काफ़ी स्लिम सा ये रिमोट नज़र आएगा। देख सकते हैं किस प्रकार का आपको लुक मिलेगा, काफ़ी अच्छा लुक दिया हुआ है रिमोट का भी। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और यहाँ पर फ्लैश होता हुआ कोड भी दिया हुआ है, कोड को अप्लाई करेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे हम इसके फीचर्स की, जैसे डी एल एन ए है, सेट टू आई पी है, किस प्रकार वर्क करेंगे और कैसा इंटरफेस रहेगा। वैसे मेरे आइडिया से काफ़ी अच्छा बॉक्स लगा है। यहाँ पर आप नीचे बॉक्स देख पाएंगे कि एक जी टी मीडिया का और बॉक्स है वी सेवन प्रो, लेकिन अगर उसके मुकाबले हम इसका कंपैरिजन करें तो ये काफ़ी अच्छा लगा है मुझे। इसके साथ साथ इसका जो रिमोट है वो इसमें भी वर्क करेगा, यानी ये रिमोट और वी सेवन का जो भी रिमोट है वो भी यहाँ इसमें इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और आपको ये बॉक्स कैसा लगा नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली अपडेट में, तब तक धन्यवाद।